Hello everyone, I welcome you all to StudyNiti. तो आज के सेशन में हम लोग करेंगे Reasoning के मिसलेनियस क्वेश्चंस। सो पिछले सेशन में हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं Reasoning की puzzles and sitting arrangement for RRB PO examinations 2021, जो हमारा मेमोरी बेस्ड पेपर हमारा चल रहा है उसका हम लोग पजल सीटिंग अरेंजमेंट ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम करेंगे मिसलेनियस टॉपिक्स जितने भी रह गए हैं। एंड uh, ये जो uh, हमारा Exam है वो मैं आपको रियल इंटरफेस पे ही करवा रही हूँ, जैसे आपने प्रीवियस सेशंस में भी देखा होगा। तो हमारी वेबसाइट पे जो मॉक टेस्ट है फर्स्ट अगस्त वाला जो हम लोग करते आ रहे हैं, उसका Exam, उसका जो इंटरफेस है बिल्कुल एग्जामिनेशन ओरिएंटेड इंटरफेस है, एकदम आपको ऐसा ही इंटरफेस Exam में देखने को मिलेगा। तो इसी तरीके से आप अगर इन सीरीज़ में जो मैं आगे भी करवाती जाऊंगी इसी इंटरफेस पे ही करने की कोशिश करेंगे तो आपको फेमिलियर सा लगने लग जाएगा कि हाँ मैंने इसकी प्रैक्टिस की हुई है, अब Exam में मुझे डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो हम लोग इसको कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी पेपर किया हुआ है तो मैंने इसको रीअटेम्प्ट मोड में चलाया, अब रीअटेम्प्ट मोड में ये चलेगा, ठीक है। तो दिक्कत शायद कोई भी नहीं आएगी इसके अंदर। न्यू इंटरफेस में करेंगे जैसे हमारे आरआरबी में आता है, और Reasoning का करने वाले हम लोग, ठीक है। हाँ, टाइमिंग पूरा वहीं से चला है, तो जो हमने ऑलरेडी कर लिए हैं क्वेश्चंस उसको मैं स्किप कर दूंगी। ओके, तो ये हमारे पास आ, कौन सा है अरेंजमेंट, ऑर्डर एंड रैंकिंग का अरेंजमेंट है हमारे पास, जिसके अंदर हमें वेट्स के अकॉर्डिंग दे रखा है। तो हिंदी इंग्लिश एक ही स्क्रीन पे है, दिक्कत आपको कोई भी नहीं आने वाली। विदाउट एनी डिले हम लोग सीधा शुरू करेंगे। यहाँ पे बोला गया है कि हमारे पास छह लोग हैं जो जो कि डिफरेंट वेट्स के हैं और उनको हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब हैवियर को ऊपर रखना है और लाइटर को नीचे रखना है, मतलब जिसका वेट सबसे ज़्यादा है उसको हमें ऊपर रखना है और जिसका वेट सबसे कम है उसको हमें नीचे रखना है। लाइन देखो हमारे पास ये क्या बोलता है, F is heavier than B. Just wait a second, is everything working fine? Okay, F is heavier than B and lighter than D. F जो है B से हैवियर है मतलब B से ऊपर आएगा और D से लाइटर है मतलब D से नीचे आएगा। Clear? A is lighter than E, who is heavier than C. Who का मतलब क्या होता है, बाद वाला, और अगर एंड होता तो मतलब पहले वाला। हु का मतलब दोनों में से बाद वाला, एंड का मतलब दोनों में से पहले वाला। A जो है E से लाइटर है जो C से हैवियर है, E C से हैवियर है और A से लाइटर है, ठीक है। Both A and C are heavier than D. A और C जो है D से हैवियर है। Clear? The lightest person's weight is, ये हमें वेट के बारे में दिया तो हम लोग पहले अरेंज कर लेते हैं इसको। अरेंज करेंगे तो हमारे पास अरेंजमेंट यहाँ पे कैसे बनेगी, अगर आप ध्यान से देखोगे ए है, ए के नीचे ई, ई के नीचे सी और डी एफ बी, हमें इनको अरेंज करना है। और the lightest person weight is 51, सबसे कम वेट का जो पर्सन है उसका वेट 51 है। D has 14 K G more than the lightest person, D जो है लाइटेस्ट पर्सन से, अ, 14 के जीज ज़्यादा है। ओके, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो मेरे पास अरेंजमेंट किस तरीके से बनेगी। A is lighter, sorry A is lighter than E था ना, A is lighter than E who is heavier than C, इस तरीके से आएगा, सॉरी। ठीक है, तो ए और सी से ऊपर कौन आ रहा है, ई आ रहा है। ए और सी के नीचे डी एफ और बी आएगा। ठीक है, ये हमारे पास अरेंजमेंट है। हमें ये नहीं पता कि ए का वेट ज्यादा है या सी का ज्यादा है, तो हम लोग इसको इस तरीके से लिखेंगे क्योंकि हमें सारी प्लेसेस भरनी है। तो ए ई ए या सी दो प्लेसेस पे आएँगे क्योंकि दो पर्सन हैं, डी एफ और बी। ये हमारी फाइनल अरेंजमेंट बनके तैयार हो गई है। उसने बोला है लाइटेस्ट पर्सन का वेट कितना है 51, तो बी का 51 हो जाएगा और डी का 14 किलो ज्यादा है, 14 किलो ज्यादा मतलब कितना हो गया 64 हो गया। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि हमें बताना है कि कितने पर्सन्स बी से हेवियर हैं। बी से हेवियर कितने पर्सन्स हैं, 1 2 3 4 5। तो हमारे पास ऑप्शन क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। एक बार आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो इस आंसर को, क्योंकि आगे मैं करवाऊँगी तो ये सारा जो स्क्रीन है वो इरेज हो जाएगी, आपको अगले क्वेश्चंस खुद ही करने पड़ेंगे। ओके, आगे क्या बोलता है, what is possible weight of F. तो यहाँ पे F is heavier than B and lighter than D. D का वेट था मेरे पास 64 और डी का वेट मेरे पास था 64 और लाइटेस्ट मेरे पास कौन था यहाँ पे, बी था ना, बी का वे-, वेट मेरे पास था 51, तो इसका होना चाहिए 64 से 51 की रेंज में। 64 से 51 की रेंज का आपको कौन सा वेट दिख रहा है, मुझे तो 62 दिख रहा है। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करें, देखो, if the weight of A is 8 K G more than the average weight of B and D, average weight of B and D, B का मेरे पास वेट था 51, डी का मेरे पास था 64। वो बोल रहा है 8 का एवरेज वेट से 8 किलो ज्यादा है। एवरेज वेट का मतलब total divided by 2, total divided by 2, इसका 51 और 64 ही था ना, 51 और 64 ही था, ठीक है। आ, और ए का वेट 8 किलो ज्यादा है, इसका कितना हो जाएगा 57.5, उससे 8 किलो ज्यादा है मतलब 65.5 वेट किसका हो जाएगा मेरे पास, ए का। हमारे पास अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से थी, ठीक है, हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। A is lighter than C, यहाँ पे डी का वेट था कितना 64, ए का है 65.5 और ए का कितना है 65.5। तो इन दोनों में से ए कहीं पे भी आ सकता है, देख लेते हैं। Only one person is heavier than A, A से सिर्फ एक ही पर्सन हैवियर है and A's weight is 66 KG. A का वेट जो है वो कितना आएगा, 66 केजीज आएगा। तो यहाँ पे देखो हमारे पास कौन कौन सी स्टेटमेंट सही है। Let's see, the lightest person weight is 51, हमारे पास बी था और 14, सॉरी डी का वेट 14 किलो ज्यादा है ना, तो डी का तो 65 होगा ना, करेक्शन, डी का वेट 65 होगा ना, तो 65 से करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये, ये आ जाएगा 58 और ये आ जाएगा 66। आई एम रियली सॉरी, ये वेट ऐसे आ जाएगा 58, uh, प्लस 8 इक्वल्स टू 66, तो ये 65 था, आप प्लीज़ करेक्ट कर लेना इसको, 14 किलो ज़्यादा बढ़ाना था ना, तो 51 एंड 65। तो यहाँ पे अगर मैं देखूंगी इसका वेट 66 है ए का, तो डेफिनेटली इससे एक ऊपर ही आने वाला है, तो सी यहाँ पे आ जाएगा हमारा। अब देखो स्टेटमेंट्स ए सी से हल्का है, डेफिनेटली फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, केवल एक व्यक्ति एक से भारा, ए से भारा है नहीं, दो व्यक्ति हैं, तो ये तो गलत हो गई। ए का भार 66 किलोज है, तो फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो गई। आप प्लीज इस वेट को करेक्ट कर लेना, ठीक है। आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा। हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? If the vowels in the word, wait a second, if the vowels in the word snitched are change to the next letter. हमारे पास वर्ड है स्निच्ड, उसने बोला है वॉवल को नेक्स्ट लेटर से चेंज करना है। वॉवल मतलब ए ई आई ओ यू, आई के बाद आता है जे, ई के बाद आता है F. And the consonants are change to the previous letter. Consonant को प्रीवियस लेटर से चेंज करना है, तो एस से पहले आर, एन से पहले एम, टी से पहले, अ, एस, सी से पहले बी, एच से पहले क्या आएगा जी, और डी से पहले क्या आएगा हमारे पास सी। तो इसने बोला है कि ऐसे कौन से लेटर्स हैं जो कि दो बार आ रहे हैं इसके अंदर। तो अगर आप ध्यान दोगे तो ऐसे कोई भी लेटर नहीं है जो इसके अंदर दो बार आ रहे हैं, मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ द अबव। देख लेते हैं इसमें नन ऑफ द अबव हमारे पास ऑप्शन है, डेफिनेटली है, ऑप्शन नंबर ई हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि कोई भी ऐसा लेटर नहीं था जो रिपीट हो रहा है।
Just wait a second, we have to go to the previous question. Okay, How many pairs of digits are there in the number 864351, each of which has as many digits in between them as in the numerical series forward and backward? तो ये हमारे पास अल्फाबेट टेस्ट का क्वेश्चन है। हमें क्या करना है, इनके पेयर्स बनाने हैं। स्टार्ट करेंगे 8 9 10 11 12 13 नहीं जाएगा, 6 7 8 9 10 11 नो, 4 5 6 7 8 9 एक पेयर बन गया, 3 4 5 6 7 8 5 6 7 दूसरा पेयर बना, 1 2 3 4 7 8 9 नहीं बनेगा, ऑपोजिट आ जाओ, 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14 7 8 9 10 नहीं बनेगा, 1 2 3 4 5 6 5 6 7 8 9 3 4 3 4 तो बनाया ही नहीं, 3 4 भी बना देते हैं, 5 6 और 4 5 6 1 2 3 4 5, हमारे पास 4 से ज़्यादा है तो ऑप्शन नंबर ई हमारा आंसर हो जाएगा, more than 4। Backward and forward दोनों बनाने से तो बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड मैंने दोनों ही बना लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हमारे पास किसका है, सिलॉग्स का है। Only a few browser is bandwidth, सिर्फ कुछ ही ब्राउजर जो है वो बैंडविड्थ हैं। तो ये हो गया ब्राउजर और ये हो गया बैंडविड्थ, और उसने कुछ ही बोला है तो मतलब सिर्फ डार्कन पोर्शन के साथ इसका रिलेशन है, बाकी पोर्शन के साथ रिलेशन नहीं है। ऑल बैंडविड्थ इज ब्रॉडबैंड, सारी की सारी बैंडविड्थ क्या है, ब्रॉडबैंड है, ठीक है। नो ब्रॉडबैंड इज इंटरनेट, कोई भी ब्रॉडबैंड जो है वो इंटरनेट नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसके कंक्लूजन्स देखने हैं। नो इंटरनेट इज बैंडविड्थ, कोई भी इंटरनेट जो है वो बैंडविड्थ नहीं है, ये सही है। क्यों? क्योंकि जब बाहर वाले का रिलेशन ही इसके साथ नहीं है तो डेफिनेटली जो पार्ट इसके अंदर होगा उसका रिलेशन भी इसके साथ नहीं होगा। सम ब्रॉडबैंड इज ब्राउजर, कुछ ब्रॉडबैंड जो है वो ब्राउजर है, तो इसमें हमें दिख रहा है कि डेफिनेटली कुछ ब्रॉडबैंड जो है वो हमारे पास ब्राउजर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन भी हमारे पास सही हो जाएगा। मतलब इसके अंदर दोनों स्टेटमेंट्स फॉलो कर रही हैं, both first and second statement follows. I hope this question is clear. तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन नंबर, अ, 4 आ जाएगा। क्लियर कर देते हैं, नहीं तो सबमिट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं। Only a few modem is disk, सिर्फ कुछ ही मॉडम जो है वो डिस्क है।
नो डिस्क इज मेमोरी, कोई भी डिस्क जो है वो मेमोरी नहीं है, ठीक है। ऑल मेमोरी इज रीबूट, सारी की सारी मेमोरी क्या है, रीबूट है। चेक कर लेते हैं। Some disk is reboot is a possibility, कुछ डिस्क रीबूट हो ऐसी पॉसिबिलिटी हो। तो आप क्या करो, ये रीबूट का सर्कल है, इसको हम और भी तो बढ़ा सकते हैं ना, बढ़ा सकते हैं, जितना मर्जी बढ़ा लो, क्योंकि उसने पॉसिबिलिटी पूछी है। तो कुछ रीबूट डिस्क हो ऐसी पॉसिबिलिटी, कुछ डिस्क रीबूट हो ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है, डेफिनेटली हो सकती है, क्योंकि रीबूट के अंदर डिस्क हमारे पास आ सकता है। All modem can be memory, सारे मॉडम क्या मेमोरी हो सकते हैं? नहीं हो सकते। देखो क्यों, इस पूरे डिस्क का मेमोरी के साथ कोई भी रिलेशन नहीं है, और मॉडम का जो ये वाला पार्ट है, ये अगर मैं मेमोरी में डालूंगी तो फिर ये तो कॉमन पोर्शन है ना डिस्क और मॉडम का, तो ये वाला पार्ट तो मेमोरी में जा ही नहीं सकता, मतलब ऑल मॉडम कभी भी मेमोरी नहीं हो सकते। अगर वो बोलता some modem can be memory, तो हाँ हम सोच सकते थे, क्योंकि सिर्फ इसका इसके साथ ही रिलेशन है, बाकी पोर्शन के साथ नहीं है। अगर बाकी पोर्शन मॉडम का मेमोरी के साथ शेयर करे तो हमें कोई भी लेना देना उससे नहीं होगा, हो सकती है पॉसिबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे only, only first statement is correct. आगे देखते हैं, only a few consume are customs, सिर्फ कुछ ही कंज्यूम कस्टम्स हैं, सिर्फ कुछ ही मतलब सिर्फ ये वाला portion. No investor is consume, कोई भी इन्वेस्टर कंज्यूम नहीं है। Few consume are leaders, few consume मतलब कुछ कंज्यूम, फ्यू को हम सम भी बोल सकते हैं, कुछ कंज्यूम क्या है, लीडर्स हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब इसके कंक्लूजन से देखते हैं कौन-कौन सा सही आ रहा है। All lenders can never be investors, सारे के सारे लेंडर्स कभी भी इन्वेस्टर्स नहीं हो सकते। देखो यह सच कैसे है, अगर मैं सारे, सारे के सारे लेंडर्स को, मैंने लीडर्स पढ़ दिया क्या इसको, मैं सारे के सारे लेंडर्स को अगर इन्वेस्टर्स में डालना चाहूं तो लेंडर्स का जो ये वाला पोर्शन है ये कंज्यूम में आ रहा है, और कंज्यूम पूरे के पूरे कंज्यूम का इन्वेस्टर के साथ कोई भी लेना देना नहीं है, मतलब इस पोर्शन को हम इसके अंदर नहीं डाल सकते। तो सारे के सारे लेंडर्स ये वाले पोर्शन की वजह से कभी भी इसके अंदर नहीं जा सकते, सही है। ऑल कस्टम्स आर इन्वेस्टर्स, सारे के सारे कस्टम्स जो है वो इन्वेस्टर्स हैं, तो ये हमारे पास नहीं है, इन दोनों के बीच में कोई भी डेफिनेट रिलेशन नहीं है, तो इसमें भी सिर्फ स्टेटमेंट वन ही हमारे पास फॉलो कर रही है। नेक्स्ट देखते हैं, Only a few dollar is euro, सिर्फ कुछ ही डॉलर जो है वो यूरो है, सिर्फ कुछ ही मतलब ये वाला portion. Some euro is pound, कुछ यूरो जो है वो पाउंड है। ऑल पाउंड इज फ्रैंक, सारे के सारे पाउंड फ्रैंक हैं। सम फ्रैंक इज यूरो, उसने बोला है कुछ फ्रैंक यूरो है, तो डेफिनेटली फ्रैंक वाला जो ये वाला पोर्शन है ये यूरो के साथ इंटरसेक्ट हो रहा है, ये वाला पोर्शन, तो कुछ फ्रैंक यूरो है। All dollar can be pound, क्या सारे के सारे डॉलर पाउंड हो सकते हैं क्या? देखो all dollar can be pound, क्या सारे के सारे डॉलर पाउंड हो सकते हैं? तो देखो डॉलर को आप पाउंड में डाल के देख लो, अगर मैं डॉलर को पाउंड में डालना चाहूँ तो कैसे डाल सकती हूँ? वेट अ सेकेंड, ये हमारे पास डॉलर था, ये यूरो था, उसने बोला था कुछ यूरो पाउंड है, कुछ यूरो पाउंड है, तो ऐसे बना सकती हूँ मैं पाउंड, कुछ यूरो पाउंड हो चुके हैं और कुछ पाउंड फ्रैंक हैं। क्या मेरे साथ इसकी कोई भी स्टेटमेंट गलत साबित हो रही है? कोई भी स्टेटमेंट गलत साबित नहीं हो रही, सारी की सारी स्टेटमेंट सही हो रही है। अगर मैं पाउंड को इधर खींच के ले आऊं, क्योंकि पाउंड में तो सम यूज हुआ था ना, ओनली अ फ्यू तो नहीं यूज हुआ था, तो ये डेफिनेटली एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो दोनों ही इसमें स्टेटमेंट्स जो हैं कंक्लूजन के साथ फॉलो कर रही हैं। ओके, अगला देखते हैं। Only a few lakh, lakh is dinar, सिर्फ कुछ ही लेक जो है वो दिनार है, ये वाली। ऑल लेक इज टका, सारी की सारी लेक जो है वो टका है। नो टका इज अफगानी, कोई भी टका जो है वो अफगानी नहीं है। तो ये हमारे पास, अ, करेंसीज हैं डिफरेंट कंट्रीज की। नो लेक इज अफगानी, कोई भी जो लेक है वो अफगानी नहीं है, डेफिनेटली सही है। अगर बाहर वाले सर्कल का इसके साथ कोई भी लेना देना नहीं है तो डेफिनेटली अंदर वाले सर्कल का भी इसके साथ कोई भी लेना देना नहीं होगा, सही है। All lakh being dinar is a possibility, सारी की सारी लेक को क्या मैं दिनार के अंदर डाल सकती हूँ? नहीं डाल सकती, क्योंकि उसने बोला था कि only a few lakh is dinar, dinar और लेक का सिर्फ इतना सा पोर्शन जो है उसके साथ ही उसका लेना देना है, बाकी पोर्शन के साथ बिल्कुल भी कोई भी लेना देना नहीं है। तो ये बाकी का पोर्शन कभी भी दिनार के अंदर नहीं जा सकता, तो ये हमारे पास पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती, only one follows. I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जो कर चुके हैं वो मैं नहीं करवाऊंगी।
ठीक है, अब हमारे पास आती है कोडिंग डिकोडिंग, इसको कर लेते हैं। तो क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। कोडिंग डिकोडिंग को मैं किस तरीके से करती हूँ थोड़ा सा ध्यान देना, थोड़े अलग तरीके से करती हूँ और शायद आपको ये तरीका पता भी होगा, जिन एजुकेटर से आप पढ़ते हो, मैंने भी उन्हीं से सीखा है। इसको कहने में मुझे कोई भी शर्म वाली बात नहीं लगती कि मैंने किसी से सीखा और मैं आपको सिखा रही हूँ। तो जितने भी लोग जो ऐसे कमेंट करते हैं ना कि मैम आप किसी का पढ़ाया हुआ पढ़ा रहे हो, तो मैं भी उन्हीं से ही पढ़ी हूँ और उन्हीं का ही पढ़ा रही हूँ। इसमें उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और मुझे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैसे करते हैं इसको? कैरेज, फॉकफ्लिट, रोबोट, ट्रेन, ऐसी जो होती हैं जिसके अंदर हमारे पास कुछ कुछ चीजें रिपीट हो रही होती हैं, ठीक है। उस कोडिंग डिकोडिंग को, Prelims की कोडिंग डिकोडिंग को कैसे करते हैं, आपको सारे के सारे वर्ड्स ना एक लाइन में लिखने होते हैं। देखो हम लोग कहाँ लिखें, इसको ऊपर ले जाते हैं। हमारे पास आ गया carriage, forklift, forklift, robot and train, ठीक है। सबवे नहीं, सबवे रिपीट नहीं हो रहा, कैरेज रिपीट हो रहा है तो इसके नीचे डाल दो, रोबोट रिपीट हो रहा है तो इसके नीचे डाल दो, बस रिपीट नहीं हो रहा, बस को अलग लिख दो। वैन, फॉकलिफ्ट, वैन भी रिपीट नहीं हो रही, फॉकलिफ्ट रिपीट हुआ, लाइन वाइज डालना है आपको, ठीक है। क्रेन एंड बोट, क्रेन और बोट दोनों ही नहीं है तो क्रेन भी आ गई और बोट भी आ गई। चौथी लाइन में हमारे पास क्या है, कैरेज, सबवे, कैरेज भी है, सबवे भी है, बस एंड क्रेन, बस भी है, क्रेन भी है, सारे के सारे हैं तो मैंने इस तरीके से लिख दिए। अब इनके जो कोड कोड्स हैं उनको हम इस तरीके से लिखेंगे, R I K R A O N T, A O repeat हो रहा है, बी यू नहीं आ रहा, रिपीट नहीं हो रहा, R I sorry R I B G B G. Third line में आ जाते हैं, के आर, उसके बाद आ रहा है एन आर, नहीं रिपीट हो रहा, टी ओ भी नहीं हो रहा और टी ओ और एन ई भी नहीं हो रहा। फोर्थ लाइन में R I B U B G N R, ठीक है। तो ये हमारे पास आ, सारे के सारे कोड्स अब हम कॉमन निकाल सकते हैं। देखो कॉमन कोड्स कैसे निकालते हैं, फर्स्ट और सेकंड लाइन में चेक करो आपको कौन सी सिमिलर चीज दिख रही है। मुझे दिख रहा है कि कैरेज जो है फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ में आ रहा है, इसमें भी फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ में ये आ रहा है और किसी में नहीं आ रहा, मतलब कैरेज का कोड क्या बन जाएगा, आर आई।
अब देखोगे फोकलिफ्ट फर्स्ट और थर्ड में आ रहा है, फर्स्ट और थर्ड में हमारे पास कौन सा आ रहा है, के आर, और कोई भी ऐसा जो वर्ड है वो नहीं आ रहा, मतलब फोकलिफ्ट का कोड क्या बन जाएगा, के आर, डेफिनेट कोड। रो जो है फर्स्ट और सेकंड में आ रहा है और कोई भी नहीं आ रहा, ए ओ भी फर्स्ट और सेकंड में आ रहा है, कोई भी नहीं आ रहा, तो रो का क्या बन जाएगा कोड, ए ओ। ट्रेन बची है अकेली तो ट्रेन का कितना आ जाएगा, एन टी। समझ में आ गए कोड्स? अब सेकेंड लाइन में देखो, यहां से देखना चालू करो, सबवे और बस दोनों ही सेकेंड और फोर्थ में आ रहे हैं, मतलब सबवे और बस किसी का भी कोड हमारे पास बी यू और बी जी हो सकता है, क्योंकि इन दोनों का पैटर्न जो है वो सेम जैसा ही है, सेम पैटर्न है। अगला आ जाओ, क्रेन जो है थर्ड और फोर्थ में आ रहा है और कोई भी नहीं आ रहा, तो क्रेन का कोड मेरे पास क्या बन जाएगा, एन आर। वैन और बोट दोनों ही खाली हैं और यहाँ पे भी दो खाली हैं, मतलब वैन और बोट का मुझे कोड एग्जैक्ट नहीं पता, वैन और बोट का टी ओ या एन ई हो जाएगा। ये मेरे पास सारे के सारे कोड्स आ गए। अब इन कोड से आप सारे के सारे क्वेश्चंस कर सकते हो। देखो मैं आपको सारे क्वेश्चंस यहाँ पे नहीं कराऊंगी, आप इन कोड्स का स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन खुद से करना, बिकॉज मैं इरेज करूंगी तो सब इरेज हो जाएगा, मेरे को भी कोड्स ध्यान नहीं रहेंगे। फॉकलिफ्ट का बता देती हूँ, फॉकलिफ्ट का मेरे पास के आर था, तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। एक बार आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो और बाकी के सारे के सारे क्वेश्चंस आप खुद से करेंगे। ओके, इरेज कर दूं, मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चंस दिखा देती हूँ। This is next question, what is the possible code for phrase van and bus? Possible code बताना है हमें वैन एंड बस का, तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं। What is the code for AO? AO का कोड हमने निकाल लिया था ना, एओ का हमने क्या निकाला था, फॉकलिफ्ट निकाला था या क्या निकाला था, रोबोट निकाला था ना हमने, तो रोबोट आ जाएगा। ये क्वेश्चन भी देख लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। How many codes for a word are definitely found as per the given information? जो हमारे पास डेफिनेट कोड्स थे जिसमें मुझे एक, कोई भी कंफ्यूजन नहीं थी कि किसका कौन सा कोड है, वो बताने कितने वर्ड्स थे ऐसे, तो वो आप देख लो काउंट करके कितने हमारे पास वर्ड्स हैं जिनके डेफिनेट कोड्स डेफिनेटली आ रहे हैं। ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। ओके, इनइक्वालिटीज करते हैं। I hope this is the last set of the questions we are doing today.
इनइक्वालिटीज में सबसे पहले स्टेटमेंट पढ़ लेना कि उसने क्या पूछा है, कि हमें पूछा है रिलेशनशिप बताई गई है कुछ स्टेटमेंट्स के अंदर फॉलो बाय टू कंक्लूजन्स, हमें बताना है कि कौन सा सही है। पेपर में कई बार ऐसा लिखा होता है find which of the following is not true, फिर आप फंस जाओगे अगर आप स्टेटमेंट को नहीं पढ़ोगे। तो यहाँ पे हमें ट्रू देखना है। इनइक्वालिटीज का बेसिक क्लास आपने शायद किया होगा, जिसने भी इनइक्वालिटीज का बेसिक क्लास नहीं किया इसी चैनल पे आपको इनइक्वालिटीज का पूरा का पूरा बेसिक मिल जाएगा, वहाँ से कर लेना। बहुत ईजी तरीके से, एक ही तरीके से प्री और मेंस को मैंने उसमें अच्छे से कवर किया है। तो देखो ये हमारे पास स्टेटमेंट है, ये कंक्लूजन है। उसने बोला है G is less than K, G is less than K मतलब जी से मुझे के पे जाना है। दोनों में दोनों अलग फैमिलीज के साइन है, हमारे पास ये फैमिलीज होती हैं, ये one two three, one two three, ये फैमिली नंबर वन हो जाती है, फैमिली नंबर टू हो जाती है। आंसर तभी आता है जब दोनों सेम फैमिली से हो या सेम ग्रुप से हो। प्रायोरिटी हमेशा छोटे वाले को देंगे, प्रायोरिटी हमेशा लेस नंबर को देंगे, मतलब वन टू थ्री में से वन को प्रायोरिटी देंगे, टू थ्री में से टू को देंगे, इस तरीके से। और कभी भी हमें बैकवर्ड फॉरवर्ड जाना है तो हम दोनों सेम नंबर्स के बीच में ट्रेडिंग करेंगे। ये आपको पता होगा, जी और के का साफ दिख गया, दोनों अलग अलग फैमिली से हैं। P is greater than T, P से मेरे को टी पे जाना है, साइंस कौन कौन से यूज हुए, greater than equal to, equal to and greater than, greater than equal to, equal to and greater than. One two three में से प्रायोरिटी हमेशा किसको दोगे, वन को, तो ये वाला सही है, मतलब only conclusion second is true. तो ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले पे चलें। K is greater than I, मुझे K से I पे जाना है, K से I पे जाते जाते देखो दोनों डिफरेंट फैमिलीज के साइन आ गए, ये नहीं निकल सकता। H is greater than L, H से मुझे L पे जाना है, बैकवर्ड मुझे जाना है, साइंस ऑपोजिट लगेंगे। H का मतलब C भी बोल सकते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं इसको सीधा करूँ तो H is greater than equal to L आ रहा है। H या तो बड़ा है या तो बराबर है, डेफिनेट नहीं है कि H बड़ा ही बड़ा है, मतलब यहाँ पे दोनों कंक्लूजन्स ही सही नहीं हो रहे। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। आगे देखो, G is greater than O, G से मुझे O पे जाना है, सारे के सारे सेम फैमिलीज के साइन हैं। साइन यूज कौन कौन से हुए, greater than, equal to and greater than equal to. Priority किसको दोगे हमेशा, छोटे नंबर को, इसको दोगे ना, वन नंबर को प्रायोरिटी देते होते हो ना, तो अपने पास आंसर क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन सही है। G is greater than K, G से हमें K पे जाना है, साइंस हमारे पास यूज हो रहे हैं greater than, equal to and equal to, इन दोनों में से प्रायोरिटी किसको दोगे, दो नंबर को, मतलब यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू आना चाहिए था, नहीं है तो only option number A is correct. Clear? Last question I hope, क्योंकि इसके बाद वाला हमने किया हुआ है। ये हमारे पास सेमी कॉलन वाले आ गए, तो इनको देखो कैसे करना है। T is greater than J, T से हमें J पे जाना है, कनेक्ट करना पड़ेगा, कॉमन ढूंढना पड़ेगा। T से कॉमन L आ रहा है या फिर T और इसका आ रहा है, हमें J तक जाना है ना। J के साथ R आ रहा है, R के साथ C आ रहा है, C के साथ T आ रहा है, यहां से जा सकते हैं। T से गई मैं C पे, C से गई मैं R पे, R से आई मैं J पे, ऐसे आ सकती हूँ। जब मैं T से C पे गई तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, यही इसका मतलब है, इसको T से आप रिप्लेस कर सकते हो। T is less than equal to C, C is greater than R, दोनों डिफरेंट फैमिली के साइन आ गए, आंसर नहीं आ सकता, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। R is less than K बताना है, तो R से मुझे जाना है K पे, इसको इरेज कर दूं, R से मुझे जाना है K पे, तो ध्यान देना, R से मैं जाऊंगी J पे, नहीं, R is less than K, R से मैं जाऊंगी C पे और C से मैं आऊंगी K पे। R is less than C and C is greater than equal to K, दोनों डिफरेंट फैमिली के साइन है, आंसर नहीं आ सकता, तो यहाँ पे दोनों ही आंसर नहीं आ रहे। Option number D, none of the statement follow this, none of the conclusion follow the statements. ये मैं कर चुकी हूँ ऑलरेडी, ये भी कर चुकी हूँ, तो यहाँ पे ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसको मैं क्लोज कर देती हूँ। यहाँ के क्वेश्चंस हमारे हो गए हैं Reasoning के। So this was all about the PYQ series of Reasoning हम पूरा कर चुके हैं। क्वांट का अर्थमेटिक बचा है, अर्थमेटिक आपको नेक्स्ट सेशन में डेफिनेटली मिल जाएगा। एंड I hope ये आपको पसंद आया हो। Also this is our website जिस पे ये सारे के सारे मॉक टेस्ट आपको अवेलेबल दिखेंगे। जो, जो कोई भी Exam है उस सभी Exam के मॉक टेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे खास बात क्या है हमारी वेबसाइट की कि देखो, जैसे आपने आरआरबी का खोला तो आपको 2022 के तो मिल ही रहे हैं, 2021 के भी अवेलेबल हैं, 2020 के भी अवेलेबल हैं। उसका मतलब क्या हुआ कि आपको यहाँ पे, जैसे यहाँ पे 20 फुल लेंथ मॉक टेस्ट है ना, तो 2022 के मिले, फिर 2021 के मिले, फिर 2020 के मिले, तो 20, 20, 20, 60 आपके Prelims के मॉक टेस्ट आपको मिल रहे हैं, 60 सेक्शनल मिल जाएंगे और 30 Mains के मिल जाएंगे, है ना। अगर आप सबका टोटल लगाओ तो इतने मॉक टेस्ट अगर आपके पास हो जाएंगे ना, तो आपको किसी और वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। This is the best deal. Also यहाँ पे हमारा, अ, आपको पूरा का पूरा जो पैकेज है वो मिल जाएगा Studyniti का।
These are the combo packages, just wait a second. StudyNiti का हमारा जो कॉम्बो पैकेज है वो आपको 500 में मिल जाएगा, जिसमें ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। एंड आई होप, uh, ये जो मॉक टेस्ट हैं आपको अच्छे लगेंगे, बिकॉज यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। So this was all about, uh, today's session. हमारा जो प्लान है आप जाके चेक कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ पे अदर प्लान्स भी हैं अगर आप चेक करना चाहो तो, ठीक है, वो आप हमारी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो। सारा का सारा डेटा जो है वेबसाइट और एप्लीकेशन दोनों पे अवेलेबल है, तो लैपटॉप या मोबाइल कोई भी हो दिक्कत नहीं आएगी, दोनों लैंग्वेजेस में इंटरफेस मैंने आपको दिखा दिया। So this was all for today session and I hope you enjoyed the session. Till then next session में बने रहना। Till then stay tuned, good luck, stay happy and bye bye.